इतिहास की पुष्टक पहला भाग अध्याई 26 फिर द्वारपालों के दल ये थे गोहरयों में से तो मशले म्याहा जो कुरे का पुत्र और आसाप के संतानों में से था और मशले म्याहा के पुत्र हुए अर्था उसका जेखा जक्कर यहां दूसरा यदियल तिसरा जबद्या चवथा यतियल पांचवा एलाम छटवा यहो हा नान और सातवा एल होए नए फिर उबेदे दोम के भी पुत्र हुए उसका जेखा शमाया हुए दूसरा यहोजाबाद तिसरा योवाज चवथा साकार पांचवा नतनिल छटवा अम्मियल सातवा इस्साकार और आठवा उ क्योंकि परमशर ने उसे आशिश ली थी और उसके पुत्र शमायाह के भी पुत्र हुए जो शूरवीर हुने के कारण अपने पिता के घराने पर प्रभुता करते थे शमायाह के पुत्र यह थे अर्थात ओती रपायल ओबेद एलजाबाद और उसके भाई एलिहु और समक क्या है बलवान पूरुच थे यह सब ओवेदे दोम की संतान में से थे वे और उसके पुत्र और भाई इस सेवकाई के लिए बलवान और शक्तिमान थे यह ओवेदे दोमी 62 थे और मश्यले म्याह के पुत्र और भाई अठा रहा थे जो बलवान थे फिर मरारी के वश में से होसा के भी पुत्र थे, अर्थात मुख्य तो शिम्री, जिसको जेठा नहोने पर भी उसके पिता ने मुख्य ठहराया, दूसरा हिलकियाह, तिसरा तबल्याह, और चवथा जकरयाह था, होसा के सब पुत्र और भाई मिलकर तेरह थे, द्वारपालों के दल इन मुख्य ये अपने भाईयों के बरावर ही यहवा के भवन में सिवा टहल करते थे, इन्होंने क्या छोटे क्या बड़े अपने अपने पित्रों के घ्रानों के अनुसार एक एक फाटक के लिए चिठ्थी डाली, पुर्व की ओर की चिठ्थी शेले मियाह के नाम पर निकली, तब उ अपने तब देधों के नाम के चिठ्थी निकली और उसके बेटों के नाम पर खजाने की कोठ्थी के लिए फिर शुपीम और होसा के नामों की चिठ्थी पस्चिम की ओर की निकली, कि वे शल्ले के पनाव फाटक के पास चढ़ाई की सड़क पर आमने सामने चावकिदारी किया करें पुर्वक और तो छ लेविये थे उत्तर के और प्रतिदीन चार, दखिन के और प्रतिदीन चार और खजाने की कोठरी के पास दो-दो ठहरें पश्चिन ओर के परबार नाम स्थान पर उची सड़क के पास तो चार और परबार के पास दो रहें ये द्वारपालों के दल थे जिन में से कितने तो कोरह के थे और कितने मरारी के वन्ष के थे फिर लेवियों में से अहियाह परमेशर के भवन और पवित्र की हुई वस्तुव दोनों के भंडारों का अधिकारी नियुक्त भुआ ये लादान की संतान के थे अर्थाथ गेरशेनियों की संतान जो लादान के कुल के थे अर्थात लादान और गेरशेनी के पित्रों के घरानों के मुख्य पुरुष थे अर्थात यहोयली यहोयली के उत्र ये थे अर्थात जेताम और उसका भाई यहोयल जो यहोवा के भवन के खजाने के अधिकारी थे अमरामियों, इसहारियों, हेबरोनियों और उज्जियलों में से और शबुए जो मुसा के पुत्र गेर्शेम के वन्ष का था वहां खजानों का मुख्य अधिकारी था और उसके भायों का उरुत्तान त यहां है इलियाजर के कुल में उसका पुत्र रहब्याह, रहब्याह का पुत्र यशायाह, यशाहा का पुत्र योराम, योराम का पुत्र जिक्री और जिक्री का पुत्र शलोमोत था यही शलोमोत अपने भाईयों समेत उन सब पवित्र की हुई वस्तू के भंडारों का अधिकारी था, जो राजा दाऊद और पित्रों के घरानों के मुख्य पुरुष और सहस्त्रपतियों और शत्पतियों और मुख्य सेनापतियों ने पवित्र की थी, जो लूट लढ़ाय इस हारियों में मिलती थी, उसमें से उन्होंने यहुवा का भवन दुढ़ करने के लिए कुछ पवित्र किया, वरन जितना शमुएल दर्शी, कीश के पुत्र शावल, नेर के पुत्र अबनेर, और सरुयह के पुत्र योवाब ने पवित्र किया था, और जो कुछ जिस किस इस्राइल के देश का काम अर्थात सरदार और न्याई का काम करने के लिए नियुक्त गोए और हेबरोनियों में से हशव्याह और उसके भाई जो 1700 बल्वान पुरुष थे वे यहवा के सब काम और राजा की सिवा के विशे यर्दन की पश्चिम और रहने वाले इस्राइलिय के अधिकारी धेरे हेबरोनियों में से यरियाह मुख्य था अर्थात हेबरोनियों की पीड़ी पीड़ी के पित्रों के घरानों के अनुसार दाउद के राज्य के 40-वे वर्ष में वे ढूंडे गये और उन में से कई शूरवीर गिलात के याजेर में मिले और उसके भाई जो वीर थे पित्रों के घरानों के 2700 मुख्य पूरुष थे इनको दाउद राजा ने परमिश्वर के सब विश्यों और राजा के विश्य में रुबेनियों, गादियों और मनश्य के आधे गोतर का अधिकारी ठैराया